इन्सान उन चीजों से ज़्यादा बिमार नहीं होता जो चीजे वो खाता है लेकिन उन चीजों से वो ज़्यादा बिमार होता है जो उसके मन को बार बार खाती है और इसलिए उसका मन अशान्त होता है क्योंकि मन के अंदर गिल्ट कॉंचस है मेरे से यह हुआ मेरे कारण यह हुआ मेरे से यह गलतियां हुई तो मन अशान्त तो तन अशान्त मन अशान्त तो धन अशान्त और इसलिए इस मन को मुझे सबसे पहले शान्त करना है जोग हुआ सो हो गया लेकिन अभी मैं अपने मन को शान्त स्थेर कैसे करूँ मन की शान्ती माना सिर्फ सकारात्मक सुख देने वाले विचार करना जब हम इनी टाइब के विचार करते जाते हैं मन आटोमेटिक शान्त होता है और फिर बिमारिया भी दीरे दीरे खतम हो जादें थी और इसलिए मन की शान्ती बढ़ाने के लिए एक छोट आसा हम मेडिटेशन करते हैं अपनी आखों को बंद कर दीजिए अपने आपको रिलाक्स करें और मन के नेत्र से अपने चेहरी में मस्तक के बीच में बैठी हुए उस उरजा को देखें जो एक पवित्र उरजा है एक प्रकाश का पुंच है और सकारात्मक और शुभ विचार करें मैं पवित्र तासे भरपूर उरजा हूं मैं एक पवित्र आत्म हूं मैं शांती से संपन उरजा हूं मेरे जीवन में जो कुछ हुआ वो मेरा भाग्य था अब जो कुछ होगा बहुत अच्छे ते अच्छा ही होगा यह सोचने से ही मेरा मन स्थेर हो जाता है अब मेरा मन स्थेर है संतुष्ठ है चिन्ता से मुक्त है अभी मैं उमंग उच्छा से बरपूर हूँ और सिर्फ यही सोचता हूँ अब जो भी होगा बहुत अच्छे ते अच्छा ही होगा क्योंकि मैं शान्त हूँ स्थेर हूँ संतुष्ठ हूँ ओम शान्त है क्योंकि मैं शान्त हूँ स्थेर हूँ स्थेर हूँ स्थेर हूँ स्थेर हूँ स्थेर हूँ स्थेर हूँ झाल